बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका आइसक्यूब एजुकेशन ग्रुप पे। और अभी हम लोग बात करें एटॉमिक स्ट्रक्चर का, जो बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो हम लोग आज बात करने वाले हैं, पिछले क्लास में बात कर लिए क्वांटम नंबर के बारे में, क्वांटम नंबर की उत्पत्ति कैसे हुई, क्वांटम नंबर कहाँ से आया, तीन क्वांटम नंबर कौन है, चौथा क्वांटम नंबर कौन है, और जो फर्स्ट क्वांटम नंबर है जिसे कहते हैं प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, उस पर भी बात कर चुके हैं। और इस क्लास में हम बात करने वाले हैं द्विगांशिक क्वांटम नंबर, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं Azimuthal Quantum Number. हो सकता है आपके एग्जाम जनरल जब आप पढ़ें तो चीज़ें कम समझ में आए, लेकिन यकीन मानिए जिस प्रकार से आप छठा, सतवां, आठवां, नौवां, दसवां बर्बाद कर लिया, आपको लगा था कि इसका रिलेवेंट है ही नहीं आगे, लेकिन आपको पता होगा कि अभी जो आप अध्ययन कर रहे हैं वही सिलेबस बार बार दोहराया जा रहा है। आप जो कंपटीशन का किसी भी लेवल का तैयारी कर, करना हो, यूपीएससी का भी तैयारी करते हैं तो बच्चे सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक एनसीईआरटी पढ़ते हैं। तो जनरली जिस प्रकार से आपको उस समय चीज़ें नहीं समझ में आया, अपने जीवन का यथार्थ नहीं समझ में आया, आपको आज भी लगेगा कि टॉपिक ऐसे ही इम्बॉलिश है, फाइनल मतलब बकवास टॉपिक है, लेकिन आप यकीन मानिए अगर आप क्वांटम नंबर को समझ जाते हैं तो आपको केमिस्ट्री आसान हो जाएगा। चलिए तो हम लोग आज बात करने वाले हैं Azimuthal Quantum Number के बारे में। बहुत आसान टॉपिक है, हम लोग एक अलग तरीके से विजुअलाइज करने का प्रयास करें। चलिए देखते हैं टॉपिक क्या है हमारा, Azimuthal Quantum Number. Azimuthal Quantum Number. और एग्जाम में सवाल बनने वाले हैं यहाँ से, तो याद रखना है Azimuthal Quantum Number क्या है, इसे हिंदी में कहा जाता है द्विगांशिक क्वांटम नंबर। आप लिख लीजिए द्विगांशिक क्वांटम नंबर, और इसे ही कहा जाता है कोणीय संवेग क्वांटम नंबर। चलिए तो हम बात करते हैं Azimuthal Quantum Number क्या है। अब देखिए Azimuthal Quantum Number क्या दिखाता है, तो जिस प्रकार से अगर बात करें प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या दिखाता है, तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर में क्या था, एन बराबर एक, एन बराबर दो, एन बराबर तीन, एन बराबर चार, एन बराबर पाँच, एन बराबर छः, एन बराबर सात, एन बराबर आठ, जो भी था। एन बराबर एक को हम के कहते प्रथम कक्षा, एन बराबर दो को हम एल कहते दूसरी कक्षा, एन बराबर हम तीन को एम कहते चौथी कक-, तीसरी कक्षा, एन बराबर चार को हम कहते एन चौथी कक्षा। इस प्रकार से हम प्रधान क्वांटम नंबर पढ़ चुके हैं, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर पढ़ चुके हैं। पिछले क्लास देख लीजिए, उसके बाद उसके बाद इस क्लास को देखिए तो चीजें समझ में आएगी। Azimuthal Quantum Number को सूचित किया जाता है एल से, किससे सूचित किया जाता है, एल से। इस बात को याद रखना है। सबसे पहली बात Azimuthal Quantum Number क्या दिखाता है, तो Azimuthal Quantum Number याद रखना सबसे पहले शेप दिखाता है। जिस प्रकार से प्रिंसिपल क्वांटम नंबर साइज दिखा रहा था साइज, उस प्रकार से Azimuthal Quantum Number शेप दिखाता है। और यह डिटेल जानकारी किसका देता है, तो याद रखना है सब सेल का। किसका, सब सेल का।
अब सबसेल क्या होता है हम बता चुके हैं, प्रत्येक याद रखना जिस प्रकार से आपके पास गिफ्ट दिया जाए तो कार्टून होता है, कार्टून के अंदर एक कार्टून, कार्टून के अंदर एक कार्टून, तो सबसे ऊपर वाला कार्टून को क्या कहते हैं ऑर्बिट, उसके अंदर वाला कार्टून को कहते हैं सब ऑर्बिट या सब सेल, उसके अंदर वाला कार्टून को कहते हैं ऑर्बिटल। <clears throat> जैसे आपका पूरा बिल्डिंग है, भवन है, जहाँ पर रहते हैं, महल है, तो महल पूरा फाइनली, तो उस महल को क्या कहा जाएगा ऑर्बिट, उसके अंदर जो रूम होंगे उसको कहा जाएगा सब ऑर्बिट, और उसके अंदर जो बेड आपका लगा हुआ है आप जहां उसे कहा जाता है ऑर्बिटल। इलेक्ट्रॉन जहां पाया जाता है उसे कहते हैं ऑर्बिटल। इलेक्ट्रॉन की पाए जाने की अधिकतम संभावित स्थान को ऑर्बिटल कहते हैं, और उस ऑर्बिटल का शेप कैसा होगा, शेप यह बताएगा, ऑर्बिटल का शेप कैसा होगा यह कौन बताएगा, Azimuthal Quantum Number. तो क्वांटम नंबर याद रखना चार है, और चार क्वांटम नंबर का जो समूह है वो किसके बारे में बताता है, तो याद रखना है ऑर्बिटल। जनरली, जनरली जितने भी इलेक्ट्रॉन के बारे में जितने भी इंफॉर्मेशन है, खबरी लाल है, जितने भी इंफॉर्मेशन है उस इंफॉर्मेशन के बारे में बताता है ये क्वांटम नंबर। चलिए ठीक है, तो इसे सूचित किया किसे किया जाता है एल से, और एल का वैल्यू क्या क्या हो सकता है, तो एल का वैल्यू जीरो हो सकता है, एल का वैल्यू एक हो सकता है, एल का वैल्यू दो हो सकता है, एल का वैल्यू तीन हो सकता है, एल का वैल्यू चार हो सकता है, बहुत हो सकता है कुछ। जिस प्रकार से एन बराबर एक था तो के कहते, एन बराबर दो तो के एल कहते, ऐसे जिस प्रकार से उस पर प्रधान क्वांटम नंबर में उसी प्रकार एल बराबर जीरो हो सकता है, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है। लेकिन यहाँ शर्त एक बात और इंपॉर्टेंट कि अगर एल बराबर जीरो हो तो इसे कहा जाएगा एस, एल बराबर एक हो तो इसे कहा जाएगा पी, एल बराबर तीन हो तो इसे कहा जाएगा डी, एन बराबर तीन हो तो इसे कहा जाएगा एफ। यानी यही जो एस है इसे कहा जाता है सब सेल। सब सेल कौन कौन से होंगे, तो एस होगा, पी होगा, डी होगा, एफ होगा, एस होगा, पी होगा, डी होगा, एफ होगा, तो इतने सब सेल होंगे। सब सेल किसे कहते हैं तो बता चुके हैं, याद रखना चीजों को समझने का प्रयास करें तो थोड़ा सा इसको हम अलग तरीके से पूरा समझेंगे, बहुत आराम से चीजों को देखने का प्रयास कीजिए। तो याद रखना है जीरो एस, एक हो तो पी, दो हो तो डी, तीन हो तो एफ। देखते हैं अब सवाल है, थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं सबसेल होता क्या है। तो Azimuthal Quantum Number क्या बताया, तो Azimuthal Quantum Number सबसे पहले बताएगा, जैसे समझिए इस बात को, सबसे पहले मैं आप जानते हैं क्या होता है ऑर्बिट, और ऑर्बिट में क्या होता है सब सेल, और सब सेल में क्या होता है ऑर्बिटल। ठीक है, ये बात हम जानते हैं, पीछे पढ़े हैं। अब देखिए ऑर्बिट कौन कौन से हैं, तो ऑर्बिट को सूचित किया जाता है एन से। अगर समझिए कहीं भी लिखा हो एन बराबर एक तो इसे क्या कहा जाएगा के, एन बराबर दो इसे क्या कहा जाएगा एल, एन बराबर तीन इसे क्या कहा जाएगा एम, एन बराबर चार इसे क्या कहा जाएगा एन। समझ पा रहे हैं? अब समझना है ऑर्बिट में कितने सबसेल होते हैं, इस बात का पता कितने होते हैं इस बात का पता प्रधान क्वांटम नंबर में चल चुका है। इस बात का पता कि किसी ऑर्बिट में कितने सबसेल होते हैं, मैं बता चुका हूं कि जितना नंबर ऑर्बिट उतना ही सबसेल, मतलब सबसेल कितने होंगे, एक ही होंगे।
इसमें सबसेल कितने होंगे, दो ही होंगे। इसमें सबसेल कितने होंगे, तीन ही होंगे। इसमें सबसेल कितने होंगे, चार ही होंगे। बात समझिए, ये मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि एक नंबर ऑर्बिट में एक नंबर सबसेल, नहीं, एक नंबर ऑर्बिट में एक सबसेल, एगो, एगो बिहारी भाषा में कहा जाता है एगो, दू गो, तीन गो, चार गो। सुने ना, एगो नीमुआ, दो चार गो मिर्ची, गो गो संख्या को दिखाता है। मतलब एक नंबर में एक सबसेल, दो नंबर में दो गो सबसेल, तीन नंबर में तीन गो सबसेल, ऐसे समझिए इस बात को। जैसे पहला नंबर ऑर्बिट है, मान लीजिए नाभिक है, तो पहला नंबर ऑर्बिट है, या ये, ये पहला नंबर ऑर्बिट है, दूसरा नंबर ऑर्बिट है, ये तीसरा नंबर ऑर्बिट है। तो पहला नंबर जो ऑर्बिट है, ये पहला नंबर ऑर्बिट, इसमें कितने सबसेल होंगे, तो एक सबसेल देख लीजिए, एक सबसेल है पूरा, ये वाला इधर एगो पूरा देख लीजिए एगो सबसेल। अच्छा, एक दूसरा नंबर ऑर्बिट में कितने, इसमें कितने सबसेल, तो इसमें तीन सबसेल, दूसरा नंबर तो दो सबसेल, देखिए एक दो, दो सबसेल है। तीसरा नंबर ऑर्बिट में कितने, तो देख लीजिए यहाँ से लेकर यहाँ तक एक सबसेल, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक सबसेल, और यहाँ से लेकर यहाँ तक एक सबसेल। मतलब साफ साफ है तीसरा नंबर ऑर्बिट में तीन सबसेल, चौथा नंबर ऑर्बिट में ऐसे ही चार सबसेल होंगे, चार गो। अब समझ गए, चार गो, गो माने जो। चलिए तो हम ये समझ पाए कि पहले एक, एक कहाँ सीखे हैं, तो हम प्रधान क्वांटम नंबर में ही सीख चुके हैं कि किसी भी ऑर्बिट में कितने सबसेल होंगे। लेकिन Azimuthal Quantum Number क्या सबसेल के बारे में ही बताते हैं कि कितने सबसेल होंगे? नहीं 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 नहीं, ये तो पढ़ चुके हैं। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर सिखाता है, Azimuthal Quantum Number सिखाता है कि कौन कौन से सबसेल होंगे। याद रखना है, सबसेल में क्या दिखाता है कि कौन कौन से सबसेल होंगे, कौन कौन से सबसेल होंगे। देखिए क्या दिखाता है, ऑर्बिटल पर बाद में बात करते हैं। ये बताता है कि सबसेल में बताता है कि कौन कौन से सबसेल होंगे, कौन कौन, पूछो पूछो, देखिए कौन कौन सबसेल होंगे। अच्छा, कौन कौन सबसेल होंगे कैसे पता करेंगे, तो एजीमुथल के बारे में जो बताते थे साइंटिस्ट का नाम था Linde, L I N D E, Linde Linde Linde. Azimuthal quantum number के बारे में किसने बताया, लिंडे। और लिंडे बताते हैं कि किसी ऑर्बिट में सबसेल कौन कौन से होंगे, इसका जो फर्मा है, फॉर्मूला है, वो बताते हैं। कुछ नहीं करना, याद रखना, सबसे पहला शुरू करना जीरो से और उसके बाद याद रखना एन माइनस वन। नहीं समझ में आया, फालतू लग रहा है, फालतू कुछ भी नहीं होता दुनिया में, जितने भी चीज़ बने काम के बने। आपको भी लगता होगा आप फालतू में कई बार लगता होगा, लेकिन नहीं, दुनिया में भगवान जो चीज़ बनाए कुछ ना कुछ काम से बनाए। चलिए जीरो एन माइनस वन मतलब साफ साफ है क्या, कौन कौन से होंगे, कौन कौन से होंगे, इस बात को देखना है। देखिए तो पहला सबसेल देखिए, मतलब प्रथम नंबर ऑर्बिट में एक सबसेल होंगे, लेकिन एक सबसेल कौन कौन से सबसेल होंगे उसमें, तो क्या करना है, जीरो से शुरू करना है और एन का वैल्यू देख के एक घटा देना, तो एन कितना है एक, एक में से घटाएंगे जीरो, मतलब जीरो साफ साफ आ रहा है, कहते हैं कि एक, एक सबसेल होगा, एक सबसेल कौन होगा, जीरो। ओ my God, आगे देख लेते हैं। <clears throat> दूसरा नंबर ऑर्बिट में दो सबसेल होते हैं, दो सबसेल में कौन कौन सबसेल, तो एगो तो जीरो से शुरू करना है, जीरो से क्या होगा एन माइनस वन तक, तो एन कितना है दो, दो में से एक घटाइए एक, यानी जीरो एक सबसेल होगा। कुछ कुछ पल्ले पड़ रहा होगा, अब धीरे धीरे और पल्ले पड़ेगा।
तीसरा नंबर में देख लीजिए, इसको ठीक से सजा देते हैं, गड़बड़ा जाएगा, ठीक नहीं लगा देखने में। देखिए ऐसे तीसरा नंबर में क्या होगा, तो हमको समझ में आ रहा है तीसरा नंबर है, अच्छा तीन है तो जीरो से शुरू करना है, एक लिखना है, चूंकि तीन है ना तो जीरो एक, जीरो से लेके कहाँ तक, एन माइनस वन तक, तो एन कितना है तीन, तो तीन में से एक घटा तो कितना आ गया दो। अब आपको समझ में आया कि देखिए फालतू नहीं बतियाइए, साफ साफ कहिए ना, साफ साफ कहिए कि जीरो से शुरू करना है, आ, उसके बाद चार तक पहुंचने के पहुंचना है, तो एक दो तीन, नहीं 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 चार तक नहीं पहुंचना, चार से एक कम तक पहुंचना है। देखिए चार गो क्या कह रहा है कि एगो सबसेल होगा तो कौन होगा, जीरो वाला होगा, एगो दो गो सबसेल होगा कौन होगा, जीरो एक वाला, तीन गो सबसेल होगा तो कौन, जीरो एक दो वाला, चार गो सबसेल होगा तो कौन, जीरो एक दो तीन वाला। मतलब अगर इसको अगर समझने का प्रयास करें तो मामला क्या है कि मान लीजिए कि नाभिक है ये, और ये पहला सबसेल है, ये पहला ऑर्बिट है, ये दूसरा ऑर्बिट है, तीसरा ऑर्बिट है, तो पहला जो ऑर्बिट आपको दिख रहा है, अगर इसमें देखिएगा एगो सबसेल होगा, एगो सबसेल ये वाला देखिए एक ही गो सबसेल है इसे, देखिए ना यहाँ से लेकर यहाँ तक एक ही गो सबसेल है, तो इस सबसेल का नाम क्या है, तो इस सबसेल का नाम है जीरो, पहचाने। अब दूसरा ऑर्बिट है, दूसरा ऑर्बिट में क्या होगा, दो गो सबसेल, तो एगो यहाँ से जो यहाँ तक है और एगो याद रखना यहाँ से यहाँ तक है, तो ई कौन है, जीरो वाला, ई कौन है, एक वाला, मतलब दो गो सबसेल ई दोनों है। अब आ रहा है समझ में। तीसरा ऑर्बिट में देख लीजिए यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक और यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो ये है जीरो वाला, ई वाला एक वाला, ई वाला दो वाला। इसे कहला ही फालतू बता रहे हैं, जीरो वाला एक वाला दो वाला, फालतू नहीं बताइए, साफ साफ बताइए ना नाम क्या है उसका, नाम बताएं। जीरो को हम बताए थे, जीरो को एस कहा जाता है, एक को पी कहा जाता है, दो को डी कहा जाता है, तीन को एफ कहा जाता है। मतलब समझे, जो पहला का जीरो वाला, पहला का कक्षा में एक गो उपकक्षा जिसका नाम है एस, दूसरा का देखिए इसमें दो गो है, एगो एस और एक वाला को कहते हैं पी, जीरो वाला को एस, एक वाला को पी, तीसरा का में जीरो वाला के एस, एक वाला को पी, आ, दो, दो वाला को डी, एस पी डी। समझे मतलब समझे। देखिए पहला का में, पहला का में, पहला का में, पहला का में जीरो है तो जीरो को क्या कहेंगे, एस, पहला का है। अच्छा दूसरा का है तो दूसरा को क्या कहेंगे, देखिए इसमें क्या होगा, जीरो को क्या कहेंगे एस और एक को क्या कहेंगे पी, एस पी। कुछ कुछ पल्ले पड़ रहा होगा हमको लग रहा है। हाँ तीसरा में देख लीजिए तीन है तो जीरो को क्या कहेंगे एस, एक को क्या कहेंगे पी और दो को क्या कहेंगे डी। देखिए ना दो को डी कहते हैं। अच्छा तीसरा का में देख लीजिए एस पी डी, और तीसरा, तीसरा को क्या कहते हैं एफ। ओ हो हो, कुछ कुछ तो समझ में आ रहा है। जो साइंस बैकग्राउंड के होंगे उन्हें तो मजा आ रहा होगा, जो साइंस बैकग्राउंड के नहीं होंगे उनको तो बहुत मजा आ रहा है कि क्या फालतू पढ़ा रहे हैं, कुछ तो समझ में नहीं आ रहा है। आएगा अगर यहाँ समझ में नहीं आया तो फिर जीवन में समझ में आ जाएगा, एक ना एक टाइम पे समझ में आ जाएगा। चलिए तो हम क्या समझे, एस एस पी। अब होता क्या है, दिखाने के लिए कि किसका सबसेल है, दिखाने के लिए जनरली क्या किया जाता है, जैसे पहला नंबर का है तो इसमें लगा देते हैं वन एस, दूसरा नंबर का है तो लगा देते हैं टू एस टू पी, तीसरा नंबर का तो लगा देते हैं three S three P three D, चौथा नंबर का तो चार एस चार पी चार डी चार एफ, समझे। अब इसी को बाद में काट छाट के एक समय आएगा ऐसा, जब यही लिखूंगा one S two S two P three S three P three D four S four P four D four F, सटाक से ऐसे ऐसे काटूंगा। अब बोलूंगा देखिए पहले इलेक्ट्रॉन इसमें घुसा, फिर इसमें, फिर लिखूंगा one S two two S two two P six three S two three P six, ऐसे करके इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखेंगे। तो उसकी शुरुआत यहीं से होती है। तो पता चलता है कि एस में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, पी में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, डी में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, एफ में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, यहाँ से पता चलता है। चलिए मुझे लगता है कि इतना बात आपको कुछ कुछ हद तक समझ में आ रहा होगा कि Azimuthal Quantum Number से एक तो शेप पता चलता है, एक तो सबसेल पता चलता है, सबसेल में सबसेल कितने होंगे और ऑर्बिटल में कितने सबसेल होंगे, तो यही पता नहीं चलता है। ये भी पता चलता है कि कौन कौन से सबसेल होंगे, कौन कौन से सबसेल होंगे। देखिए कौन कौन से, देखिए पहला जो के है, के में कौन से सबसेल, तो के में याद रखना है जीरो वाला माने वन एस सबसेल होगा, नहीं सीखे। जो एल है, एल में कौन से सबसेल, तो टू एस टू पी। देखिए एम में कौन सा सबसेल, तो three S three P three D. N, N जो है चौथा कक्षा, चौथी कक्षा में कितने सबसेल, तो चार गो, four S four P four D four F. समझ में आ रहा है बात? चलिए इतना बात समझ में आया, कोई डाउट है क्या? नहीं। अब देखिए इसमें भी देखेंगे, अब, अब इसके बाद पढ़ेंगे बक्सा, पता चलेगा चुंबकीय क्वांटम नंबर से, ठीक है। अब यहाँ देख लेते हैं एक बात और कि ठीक है, इतना तो जान गए आप, बहुत देर से बता रहे कि सेल शेप के बारे में पता चलता है, शेप के बारे में पता चलता है, शेप बतावे नहीं कर रहे हैं, शेप अभी हम बता रहे हैं। एस के बारे में कहा गया कि एस का जो शेप होगा वो छोटा है, याद रखना, एस का शेप होगा गोल होगा, पी का शेप डम्बेल होगा, डम्बेल, ठीक है, डी का शेप होगा डबल डम्बेल। मैं ऐसे करता हूँ, इसे ऐसे लिख देता हूँ, आपको ज्यादा समझ में आ जाएगा। S P D F, S का शेप गोल, पी का शेप डम्बेल, डी का शेप डबल डम्बेल याद रखना है, और एफ का शेप होता है कॉम्प्लेक्स। ये हो गया फाइनल, आपको याद रखना है। एस का शेप स्फेरिकल, एस स्फेरिकल, इसका शेप डम्बेल, इसका शेप डबल डम्बेल, इसका शेप कॉम्प्लेक्स। डम्बल जानते हैं, डम्बल जानते हैं ना, ऐसे जिम करते हैं, ऐसे ऐसे उठा के है, है, ऐसे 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 जो जिम करते हैं, वैसा ही शेप का इसका होता है पी ऑर्बिटल का। इतना समझ में, मतलब शेप भी पता चल गया, सब सेल कितने होंगे और कौन कौन होंगे ये भी पता चल गया। और अब आपको बता दूं बड़ी खास बात इसके बारे में, जो Azimuthal Quantum Number, एक अंतिम बात, Azimuthal Quantum Number इसके बावजूद ये भी बताता है Azimuthal Quantum Number कि देख लीजिए कि जैसे देख लीजिए प्रथम जो है एस सब सेल। अच्छा पूछा जाएगा कि अगर कि सब सेल की एनर्जी, तो किसी एनर्जी की बात करें जब भी तो एनर्जी पता चलता है क्वांटम नंबर से, first quantum number, principal quantum number से, एनर्जी हो, साइज हो, जो भी बात किया हो, मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो और सब कुछ प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से, इसे पता चलता है शेप एंड सब सेल के बारे में। इतना समझ गए, सब सेल का शेप देख लिए और शेप कैसा होगा जनरली उसके बारे में पता चलता है। अब एक बात और बता दूं कि एस है, एस है सब सेल, तो एस में, एस में कितने इलेक्ट्रॉन हटेंगे देख लेते हैं।
कि जैसे एस है, पी है, डी है, एफ है, तो आपको बता दूं कि एस के बारे में, पी के बारे में, डी के बारे में, एफ के बारे में जनरली अगर बता दूं तो एस में कितने इलेक्ट्रॉन हटेंगे, पी में कितने इलेक्ट्रॉन हटेंगे, डी में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन, एफ में कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन। तो आप जानते हैं कि एक, मैं बता दूं कि एक ऑर्बिटल में याद रखना है दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, मैं बता चुका हूं पिछले क्लास में। एक ऑर्बिटल में देखिए, मतलब सबसे पहले ऑर्बिट, ऑर्बिट में सब सेल, और सब सेल में याद रखना ऑर्बिटल, ऑर्बिटल सबसे छोटा होता है, ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन हटते हैं। तो अगर देखने की कोशिश करो तो आप यहाँ से भी समझ सकते हैं कि एस ऑर्बिटल दे, देख लीजिए, एस ऑर्बिटल सबसेल में, अगर यहाँ से नहीं देखिए, आप यहाँ से देखिए, देखने का प्रयास कीजिए, थोड़ा सा टेक्निकली चीजें थोड़ा सा दूसरे तरीके से पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ। तो एस पी डी एफ की अगर बात करें तो एस में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन हटेंगे, तो इसका निकालने का एक तरीका है, मैं अभी जस्ट बताने वाला हूँ, फिर आपको याद करवा दूंगा। लेकिन एक बात बताता हूँ कि देखिए इसके पास, इसमें एस में कितने ऑर्बिटल होंगे अगर ये पता कीजिए, जैसे आप जानते हैं कि ऑर्बिट में कितने सबसेल होंगे, आप देख चुके हैं ऑर्बिट में कितने सबसेल होंगे, सब ऑर्बिट होंगे, सब ऑर्बिट होंगे, और सब ऑर्बिट में कितने ऑर्बिटल होंगे, चूंकि आप जानते हैं क्या है सब ऑर्बिट है, इसे ही सब सेल कहते हैं। और सब ऑर्बिट में, सब ऑर्बिट में, सब ऑर्बिट में, ये सब ऑर्बिट है, और सब ऑर्बिट में कितने सब सॉरी ऑर्बिटल होंगे, और ऑर्बिटल को क्या कहते हैं, कक्षक कहते हैं, कितने कक्षक होंगे, इस बात की पता किससे चलता है, तो इस बात का पता हम जनरली देख लेते हैं कितने कक्षक होंगे। तो इसका फॉर्मूला होता है, मैं आपको बता दूं, टू एल प्लस वन, क्या होता है formula, two L plus one, ये फॉर्मूला होता है इसका। कौन देते हैं, लिंडे साहब फॉर्मूला देते हैं। अब इस फॉर्मूला पर हम रखने का प्रयास करते हैं तो निकल जाएगा चीजें। देखिए क्या है, एस, एस के लिए वैल्यू क्या है जीरो, पी के लिए एक, डी के लिए दो और एफ के लिए तीन। देख लीजिए तो दो गुना जीरो, जीरो मतलब एस प्लस एक, तो दो जीरो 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 सबको जीरो कर देता है जीरो, और प्लस एक तो कितना गया एक। मतलब साफ साफ है कि एस की अगर बात करें तो एस में कितने ऑर्बिटल होंगे, तो एस में ऑर्बिटल हो जाएगा एक, और एक को बक्सा सूचित करते हैं ऐसे, तो एस में कितने बक्सा, एक बक्सा, यही तो ऑर्बिटल है। अब देखिए पी में कितने बक्सा, तो पी में अगर बक्सा देखा जाए तो यहाँ एल के जगह पर कितना रखना है, दो रख, ए, एक रखना है, तो दो गुना एक अब प्लस एक, तो दो में एक जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा फाइनल दो, यानी याद रखना एक मिनट, दो में एक जोड़ेंगे तो तीन आ जाएगा ना, टू एल प्लस वन, तो दो गुना एक प्लस एक, तो दो और प्लस एक बराबर कितना तीन, यानी तीन बक्सा बनाना है पी के लिए, कितना बक्सा, तीन बक्सा। आ रहा है समझ में? अच्छा देख लीजिए डी के लिए कितना बक्सा, तो डी के लिए देखेंगे दो दूना चार है कितना पांच। अच्छा एफ के लिए कितना बक्सा, तीन दूना छह कितना सात।
एक दो तीन चार पाँच छः सात, मतलब अब पूछा जाए कि एस में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन हटेंगे, तो देखिए ऑर्बिटल एक, और हम जानते हैं एक ऑर्बिटल मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन, तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन, पी में कितने इलेक्ट्रॉन दो, एक में दो दो दो, इसमें देखिए दो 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 दो, यानी एस ऑर्बिटल में अगर पूछे कितने इलेक्ट्रॉन तो देखिए दो, यानी एस, एस याद रख सबसेल में भी दो इलेक्ट्रॉन, ए और याद रखना है कि एस ऑर्बिटल के एस सबसेल के जो ऑर्बिटल उसमें भी दो इलेक्ट्रॉन, क्योंकि किसी भी ऑर्बिटल एक ऑर्बिटल में दो ही इलेक्ट्रॉन अट सकते, उससे ज्यादा जगह होता ही नहीं है। पी में कितने, तो पी में देख लीजिए द्वितीय छः, डी में कितने देखिए दस, और एफ में कितने चौदह, मतलब यहाँ से पता चलता है कि इतने इलेक्ट्रॉन होंगे। आ रहा समझ में? लेकिन लिंडे साहब उसी समय फाइनल एक फॉर्मूला बताते, थोड़ा लंबा प्रोसेस होगा, फाइनल फॉर्मूला बताते। देखिए किसी भी ऑर्बिटल का अगर निकालना हो जनरली क्या बोलते हैं इलेक्ट्रॉन की संख्या, तो आप ऐसे निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? ऐसे। एक और फॉर्मूला होता है फोर एन माइनस टू, जैसे एस का निकालना तो एस पहला इसलिए इसकी जगह पर रखेंगे एक माइनस टू, तो चार एकम चार, चार में से हो गया तो दो, तो एस में दो इलेक्ट्रॉन। पी का निकाल तो फिर फॉर्मूला लगे फोर एन माइनस टू, चार और गुना एन की जगह पर कितना दो माइनस दो, तो चार गुना आठ में से हो गया कितना छः, यानी पी में कितना इलेक्ट्रॉन छः। डी का निकालना तो फिर फॉर्मूला लगे डी का four N minus two, D कितना तीसरा है तो चार या बारह माइनस टू कितना दस, डी में दस इलेक्ट्रॉन। तो फिर फॉर्मूला देखिए फोर एन माइनस टू, तो चार गुना चार और माइनस टू, तो चार चार सोलह, सोलह में से हो गया कितना सात, यानी एफ बराबर कितना सात इलेक्ट्रॉन। मतलब ऐसे भी पता किया जा जा सकता है कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, ऐसे भी पता किया जा सकता है कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। और फाइनली हम क्या करते हैं याद कर लेते हैं एस पी डी एफ, क्या कीजिए इसमें दो इलेक्ट्रॉन डालिए और दो में चार बढ़ा दीजिए, तो चार बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा छः, छः में चार बढ़ा दीजिए दस, दस में चार बढ़ा दीजिए चौदह, मतलब फाइनली इतने इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब आप जानते हैं एस उप कक्षा में कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन दो, पी में मैक्सिमम छः, डी में कितने दस, एफ में कितने चौदह, फाइनली हम जान चुके हैं और हम लोग देख चुके हैं Azimuthal Quantum Number यही होता है कंप्लीट। देखिए Azimuthal Quantum Number से सिर्फ ये पता चला कि किसी सब सेल में कितने ऑर्बिटल होंगे, कौन कौन से होंगे, कौन कौन से होंगे, ये बातें भी पता नहीं चली। और ये बातें कौन कौन से होंगे फिर पता चलेगा हमें चुंबकीय क्वांटम नंबर से। और चुंबकीय क्वांटम नंबर के बाद छोटा सा टॉपिक है चक्रीय क्वांटम नंबर, उसको पढ़ेंगे, फिर हमारा क्वांटम नंबर समाप्त, पॉली अपवर्जन का सिद्धांत, हुंड का नियम, फिर बात खत्म। चलिए तो हम लोग फिर मिलते हैं अगले क्लास में एक नई ऊर्जा, एक नई उमंग और नए एहसास के साथ। जय हिंद, जय भारत।
बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका आइस क्यूब एजुकेशन ग्रुप पे। और अभी हम लोग बात करने वाले हैं एक नया टॉपिक जिसका नाम है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, और बहुत आराम से इसकी बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। चलिए हम लोग देखने का प्रयास करते हैं मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। चलिए देखते हैं। देखिए magnetic quantum number, magnetic quantum number क्या है जनरली, तो याद रखना है क्या दिखाता है, तो इसे कहते हैं चुंबकीय क्वांटम नंबर, चुंबकीय क्वांटम नंबर। अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि चुंबकीय क्वांटम नंबर क्या दिखाती है, तो चुंबकीय क्वांटम नंबर के बारे में आपको बता दूं कि चुंबकीय क्वांटम नंबर ये दिखाती है किसी कक्षकों का अभिविन्यास। तो आपको ये बात अगर आप याद कर लेते हैं तो सवाल तो यहीं से क्लियर हो गया। सवाल परीक्षा में यही पूछा जाता है कि कक्षकों का अभिविन्यास कौन दिखाता है, तो कक्षकों का अभिविन्यास, अभिविन्यास कौन दिखाता है, तो कक्षकों का अभिविन्यास दिखाता है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। एक मिनट, थोड़ा सा पानी पी लूं। चलिए अब देख लेते हैं तो क्या है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, कक्षकों का अभिविन्यास दिखाता है। अब कक्षक समझने का प्रयास करते हैं। देखिए कक्षकों का अभिविन्यास क्या है जनरली, देखिए इसको देख लेते हैं कक्षकों का अभिविन्यास। देखिए अब मैग्नेटिक क्वांटम नंबर के बारे में किसने बताया था, लिंडे ने बताया था। और देखिए जो हम पीछे बात करें Azimuthal Quantum Number के बारे में, लिंडे की थोड़ी सी सहयोग है। हालांकि अगर पूछा जाए कि Azimuthal Quantum Number का जो प्रणेता कौन है तो इसका नाम है समरफील्ड, याद रखिएगा समरफील्ड। हालांकि मैं पिछले क्लास में लिंडे बोल दिया हूँ, लिंडे के साथ आप लोग समरफील्ड जोड़ लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ समझते हैं मैग्नेटिक क्वांटम नंबर के बारे में कौन बताते हैं, तो समरफील्ड बताते हैं, लिंडे बताते हैं। और Azimuthal Quantum Number के बारे में लिंडे और समरफील्ड दोनों बताते हैं। अब मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है क्या, तो सबसे पहले अगर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर आप पढ़ें तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर में आप देख चुके होंगे चीजों को कि सबसे पहले क्या है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर में क्या पता चलता है कक्षा के बारे में, और कक्षा के अंदर क्या है उपकक्षा, और उपकक्षा के अंदर क्या है? कक्षक। तो याद रखना है ये जो है इसके बारे में पूरी जानकारी कौन देगा? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। उपकक्षा के बारे में Azimuthal Quantum Number, और कक्षक के बारे में याद रखना कौन जानकारी देगा? मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। तो कक्षकों की अभिविन्यास मतलब देखिए आपका महल प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, महल के अंदर रूम Azimuthal Quantum Number, और बेड की किस दिशा में लगाना है कि बेड उत्तर दक्षिण में नहीं सोना दिक्कत हो जाएगा, बेड किस दिशा में लगाना है? कक्षक। वास्तुशास्त्र से घर बनवाते हैं तो जो उसका डायरेक्शन कैसा होगा, X axis Y axis D axis कैसा डायरेक्शन होगा, ये बताएगा ये कक्षक, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। तो चलिए हम लोग देखने का प्रयास करते हैं इसे बहुत आराम से कि क्या मामला है। देख लीजिए, आप एक बार देख चुके हैं, इसको ऐसे समझा जा सकता है, ऐसे करता हूँ, इसे ऐसे समझना चाहिए, टॉपिक को समझाने का प्रयास करता हूँ। एक बार मुझे बताइए, देखिए क्या होता है, सबसे पहले के, उसके बाद एल, उसके बाद एम, उसके बाद एन, उसके बाद ओ। के को क्या कहते हैं? एन बराबर एक, इसको कहते हैं एन बराबर दो, इसे कहते हैं एन बराबर तीन, ठीक है, इसे कहते हैं एन बराबर चार, इसे कहते हैं एन बराबर पाँच। ये क्या होगा हमारा कक्षक, कक्षा। ये क्या है? कक्षा। और कक्षा के अंदर क्या होता है? सब सेल। कक्षा के अंदर क्या? उपकक्षा। उपकक्षा कौन कौन होंगे हम जान चुके हैं। उपकक्षा देखिए इसमें कौन सा उपकक्षा होगा तो हम जानते हैं, देखिए इसमें क्या जीरो, इसमें जान चुके हैं जीरो एक, इसमें जान चुके हैं जीरो एक दो, इसमें जान चुके हैं जीरो एक दो तीन, यहाँ तक देख लेते हैं। अच्छा इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है वन एस, इसे कहा जाता है टू एस टू पी, इसे कहा जाता है three S three P three D, इसे कहा जाता है four S four P four D four F. आप जानते हैं इस चीज़ को, कोई डाउट नहीं। थोड़ा सा इसको लिख लीजिए, इसको याद कर लीजिएगा, यही परीक्षा में आएगा। चुंबकीय क्वांटम नंबर क्या दिखाती है? कक्षकों का अभिविन्यास डायरेक्ट यही सवाल आएगा, गारंटी है। फिर भी एक दो चांस अलग से आता है तो उसके बारे में देख लेते हैं हम लोग। ये उपकक्षा है, उपकक्षा में कितने कक्षक होंगे इसकी बात हम पिछले क्लास में कर चुके हैं Azimuthal Quantum Number में। इसमें हम बात करने वाले कौन कौन से होंगे कक्षक, कौन कौन से होंगे, ठीक है। सबसेल में कक्षक कौन कौन से होंगे, कक्षा में कक्षक कौन कौन से होंगे, उस पर बात करें तो देखिए चुंबकीय क्वांटम नंबर को सूचित करते एम से, और एम का वैल्यू क्या होगा? आप आजकल इंस्टा पे बहुत एक म्यूजिक पर ट्रेंड कर रहा है, ला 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 ला, सुने होंगे आप लोग, ला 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 ऐसे करके बहुत खूबसूरत सा म्यूजिक है। उसी में याद रखना, उसका जब साउंड सुनेगा तो पहले धीरे धीरे म्यूजिक होगा, एकदम हल्का हल्का ला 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 ला, अब फिर थोड़ा सा मतलब एक म्यूजिक ना थोड़ा सा एकदम हार्ड होते चला जाता है, तो हल्का सा एल, हल्का सा ला, फिर हाई ला, तो याद रखना है माइनस एल से प्लस एल, ऐसे याद रखना है एम का वैल्यू माइनस एल से कहाँ तक, प्लस एल तक।
ठीक है, समझ पा रहे इस बात को। अब हम क्या देखने वाले हैं जनरली अगर देखें तो देखिए इस बात को, ठीक है, हमें रिवाइज कर लें इस बात को। अब हम देखते हैं कि देखिए कक्षा है, ये क्या है, अब पूरा समझिए, कक्षा है, उपकक्षा है, कक्षक है। तो कक्षा जो भी है, उपकक्षा क्या होगा, तो उपकक्षा कैसे निकालते हैं, तो किससे उपकक्षा सूचित करते हैं, एल से। इसका वैल्यू क्या था, जीरो एन माइनस वन, ठीक है। और अगर देखा जाए ठीक से, और कक्षा कैसे निकालते हैं, तो कक्षा कैसे निकालेंगे, ऐसे माइनस एल से प्लस एल तक। तो अगर समझिए इस बात को, थोड़ा सा समझने की कोशिश करें इस बात को। चलिए एक मिनट रो रुक जाइए। चलिए अब हम इसमें बात करने वाले हैं जनरली कि उपकक्षा में कौन से कक्षक होते हैं, तो इसको समझने का ऐसा कोशिश प्रयास करते हैं हम लोग। चलिए देख लेते हैं इसको, एक मिनट रुकिए, ऐसे नहीं टॉपिक देख लेते हैं। चलिए बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका आइस क्यूब एजुकेशन ग्रुप पे, और आज हम बात करने वाले हैं मैग्नेटिक क्वांटम नंबर पे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफी छोटा टॉपिक, हम लोग बहुत ट्रिकली बात करेंगे और शॉर्ट में आराम से इसे समझ जाएंगे। लेवल आपका जो भी हो साइंस का, आप इसे देखिए, आपको चीजें समझ में आ जाएगी। चलिए हम लोग टॉपिक देख लेते हैं मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर को कहा जाता है चुंबकीय क्वांटम नंबर, इस बात को याद रखने से क्या कहा जाता है, चुंबकीय क्वांटम नंबर, ठीक है। अब ये दिखाता क्या है, तो सवाल एग्जाम में सबसे ज्यादा आता है कि मैग्नेटिक क्वांटम नंबर क्या दिखाता है, तो आपको डायरेक्ट याद करना है कि यह दिखाता है कक्षकों का अभिविन्यास, कक्षकों का अभिविन्यास, इस बात को याद रखना है। यह क्या दिखाता है, कक्षकों का अभिविन्यास, मतलब जैसे आपका घर है, पूरा महल है, महल के अंदर मान लीजिए रूम है, रूम के अंदर आपका बेड कैसे लगा है, जिस पे आप पड़े हुए हैं, वो उत्तर दिशा है कि दक्षिण दिशा कैसे लगा हुआ है, जनरली उत्तर दक्षिण होगा, पूर्व पश्चिम होगा, कैसे होगा, तो इसी को कहते हैं अभिविन्यास, orientation, orientation of orbit, orbital. इसे कौन दिखाता है, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। तो सबसे पहला सवाल तो एक आ जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है। इसके बाद अगर बात करें तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, इसे चुंबकीय क्वांटम नंबर कहते हैं। इसे और क्या पता चलता है, तो इससे पता चलता है कक्षक के बारे में। क्या कक्षक के बारे में, तो ये पता, ये बताता है कि सबसेल में कितने कक्षक होंगे, किसमें, सबसेल में, सब सेल में कितने कक्षक होंगे, यह भी यह बताता है। अब सबसेल में कितने कक्ष होंगे अगर इसे देखने का प्रयास करें तो सबसेल कितने हैं, तो देखिए सबसेल को सूचित किया जाता है एल से, तो एल बराबर जीरो, एल बराबर एक, एल बराबर दो, एल बराबर तीन। तो आप जानते हैं जीरो वाला को एस कहते हैं, इसे पी कहते हैं, इसे डी कहते हैं, इसे एफ कहते हैं। तो ये क्या है एस, ये क्या है पी, ये क्या है डी और ये क्या है एफ। तो इस एस में कितने कक्षक होंगे, एस सबसेल में कितने ऑर्बिटल होंगे, पी सबसेल में कितने ऑर्बिटल होंगे, डी में कितने ऑर्बिटल होंगे और एफ में कितने ऑर्बिटल होंगे। इस बात की कला चर्चा हम Azimuthal Quantum Number में कर चुके हैं। कितने होंगे तो हम बता चुके हैं कि फॉर्मूला कितने होंगे, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, टू एल प्लस एल, बात किए थे इस पर। और इससे पता चल जाता है कि हम बात किए थे तो पता चला था कि एस में, एक मिनट, तो हम पता किए थे जनरली ऐसे आंसर आया था कि इसके पास एक बक्सा, इसके पास दो ब, तीन बक्सा, पी के पास तीन बक्सा और इसके पास याद रखना है कितने बक्सा, डी के पास पांच बक्सा और एफ के पास सात बक्सा। बात कर चुके, अगर आप नहीं देखे मेरा वो सीरीज तो देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात। चलिए अब सवाल है, ठीक है बात मुझे समझ में आ गई, लेकिन मुझे ये बताइए जिस प्रकार से हम देखे थे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर में ये देख लिए थे कि ऑर्बिट में कितने सबसेल होते हैं और एजीमिथल में देख लिए सबसेल में कितने ऑर्बिटल होते हैं, लेकिन इसका नाम क्या है, ए कौन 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 है। तो देखिए ओरिएंटेशन आप लोग को नहीं पढ़ना, जनरली इलेवन ट्वेल्थ में होते तो चीज़ें ओरिएंटेशन बताता मैं, लेकिन यहाँ आपको देखना है कि नाम क्या है इसका, ठीक है, नाम क्या इंपॉर्टेंट है, नाम क्या, तो नाम अगर देखने का प्रयास करो तो इसे ऐसे हम देख सकते हैं कि जो कक्षक है, कक्षक चुंबकीय क्वांटम नंबर, इसे सूचित किया जाता है एम से या फिर एम एस से, चुंबकीय क्वांटम नंबर। और इसका फॉर्मूला एम एस कैसे निकालते हैं, तो ये निकलता है ऐसे, जैसे आपको अभी इंस्टा पे एक म्यूजिक बड़ा ट्रेंड कर रहा है, आप सुने होंगे ला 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 ले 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 ला, ऐसे करके सुने होंगे, तो लास्ट में बहुत जोर से बोलता है ला, और धीरे हल्का से स्टार्ट करते हैं ला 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 ला, मतलब शुरू में धीरे और बाद में फाई। तो वैसे आप रखना कि शुरू में धीरे ल मतलब माइनस में एल, और बाद में याद रखना प्लस में एल, मतलब माइनस में एल से वैल्यू शुरू करके प्लस में एल तक जाना है, वही इसका वैल्यू होगा मैग्नेटिक क्वांटम नंबर का। मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए कि पहला एस है तो इसका वैल्यू कितना है, एल का वैल्यू कितना है, जीरो, जीरो है एल का वैल्यू, तो याद रखना क्या होगा माइनस जीरो, और बीच में कोई है नहीं है, प्लस जीरो, और जीरो पर आप जानते हैं प्लस माइनस नहीं होता, तो फाइनल क्या होगा इसका आंसर जीरो, यानी मैग्नेटिक क्वांटम नंबर कितना है जीरो। आगे देख लीजिए कितना, थोड़ा सा पेशेंस रख के देखिए चीजें आगे समझ में आ जाएगी, आगे क्लियर हो जाएगी दो मिनट में, ठीक है। इसका क्या होगा, तो एक है तो देखिए माइनस एल तो माइनस एक, फिर बीच में अगर जीरो है तो जीरो शामिल करना है, उसके बाद आगे जाना है, बीच में जो है तो माइनस में तो बीच में जीरो आएगा जीरो, और बाद में कितना प्लस एल तो एक, समझ पा रहे हैं। अच्छा देख लीजिए इसका वैल्यू निकालिए दो का, तो माइनस जीरो, सॉरी अरे यार माइनस एक जीरो प्लस एक, इसका देख लीजिए दो है तो माइनस दो, फिर माइनस एक, फिर जीरो, फिर प्लस एक, फिर प्लस दो। इसका देख लीजिए माइनस तीन माइनस दो, जो है ना वैल्यू उसका माइनस से शुरू करना है, माइनस तीन माइनस दो माइनस एक जीरो प्लस एक प्लस दो, मतलब फाइनल हो गई बातें। अब समझिए एक क्या कह रहा है जीरो जीरो, एक कह रहा है कि भैया देखो मेरा नाम जीरो है, देखिए माइनस एक जीरो प्लस एक मतलब तीन वैल्यू है को सपोर्ट कर रहा है, ए प्लस एक को सपोर्ट कर रहा है। हालांकि आगे देखेंगे जरूरी नहीं है सबका एनर्जी से आप किसे भी कुछ भी कह सकते हैं, जरूरी नहीं कि माइनस एक है, आप माइनस एक किसे भी कह सकते हैं, आप प्लस एक किसे भी कह सकते हैं, जीरो इसे भी कह सकते हैं, लेकिन अभी आप, आप, आपको इससे फर्क नहीं पड़ेगा।
इसका वैल्यू देख लीजिए माइनस दो माइनस एक, इसका नाम है जीरो, इसका नाम प्लस एक, इसका नाम
प्लस दो वाला तो बोलेगा यस सर,
बोलेगा यस सर, माइनस दो वाला तो बोलेगा यस सर, मतलब बक्सा का नाम माइनस तीन माइनस
माइनस एक
जीरो प्लस एक प्लस दो, एक दो प्लस में भी तो होगा।
तो आप समझे मतलब जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर बताता है। अच्छा ये देखिए माइनस जीरो
एक्सिस दिखाएगा, axis X axis Y axis Z axis, तो एक्सिस दिखाएगा, इसी एक्सिस को डायरेक्शन दिखाएगा, इसे क्या कहते हैं अभिविन्यास।
फाइनली बात यह है कि हमारा क्लियर हो चुका है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, और मैग्नेटिक क्वांटम नंबर ही यही है। और मैग्नेटिक क्वांटम नंबर क्या बताता है, अभिविन्यास बताते हैं। इस बात का
अगला हमारा
नंबर, और हम लोग
चक्रण क्वांटम नंबर पे और फाइनल उसके बाद हमारे बहुत करीब आ जाएंगे।
तो अगले क्लास में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत। बहुत स्वागत है दोस्तों आपका। आज हम बात करने वाले हैं चक्रण क्वांटम नंबर पे। जनरली पिछले क्लास में हम बात कर चुके हैं क्वांटम नंबर पर तीन चार वीडियो हो चुके हैं, उसे आप कंप्लीट कीजिए। और आप आ जाइए चक्रण क्वांटम नंबर। देखिए सबसे पहले हम बात किए थे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, फिर हम बात किए थे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर को सूचित करते हैं एन से, फिर हम बात किए थे इसके अंदर होता है कक्षा। जनरली प्रिंसिपल क्वांटम नंबर में जो कक्षा को सू-, कक्षा को सूचित करता है, इसके अंदर होता है एल, इसके अंदर होता है एम,
इसके अंदर होता है एस। एस क्या है, चक्रण क्वांटम नंबर को कहते हैं spin quantum number, spin quantum number. और याद रखना स्पिन क्वांटम के बारे में स्मैट ने बताया था, तो बहुत आराम से आराम से इस बात को समझना कि स्पिन क्वांटम नंबर, या याद रखना कि
नाम लिखा होता है। तो चक्रण क्वांटम नंबर क्या है फाइनली, तो देखें, तो देख लीजिए, कक्षा, कक्षा के अंदर उपकक्षाएं और उप कक्षा के अंदर कक्षक, और कक्षक क्या है तो वह थ्री डी स्थान है, कक्षक वह थ्री डी स्थान है जहां इलेक्ट्रॉन की पाए जाने की संभावना सबसे अधिक होती है, उसे कक्षक कहते हैं। और उसी कक्षा में इलेक्ट्रॉन किस प्रकार से स्पिन करती है उसे कहते हैं चक्रण क्वांटम नंबर। वह संख्या जो यह बताती है कि इलेक्ट्रॉन स्पिन कैसे कर रही है। तो देखिए किसी का भी स्पिन करने का दो तरीका हो सकता है। पहले तो आपको बता दूं डी ब्रोगली कॉन्सेप्ट में क्लियर हो चुका है कि इलेक्ट्रॉन कोई कण, जनरली कण है, कण के साथ तरंग भी है, तो उसका कोई निश्चित पथ नहीं होगा, वो ऐसे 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 कहीं भी घूम सकते हैं क्योंकि तरंग का कोई एक निश्चित पथ नहीं होता, तो इलेक्ट्रॉन को कोई निश्चित पथ नहीं। लेकिन जनरली अगर देखें तो इस देखिए इलेक्ट्रॉन कैसे घूम सकती है, तो ऐसे घूम सकती है, या फिर समझिए इस बात को ऐसे घूम सकती है। तो जो घड़ी की दिशा में घूमती है इसे कहते हैं क्लॉकवाइज, जो घड़ी की विपरीत दिशा में घूमती है उसे कहते हैं एंटी क्लॉकवाइज, और घड़ी की दिशा में इसे कहते हैं क्लॉकवाइज, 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 और घड़ी की विपरीत दिशा में इसे कहते हैं एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। और आपको बता दूं कि क्लॉकवाइज को यहाँ सूचित किया गया, चूंकि याद रखना इसे सूचित किया गया प्लस हाफ से, और एंटी क्लॉकवाइज को सूचित किया गया माइनस हाफ से। आप किसे भी कहीं कैसे भी सूचित कर सकते हैं, आप बस पता रहे कि आपको ये बताया जा रहा है कि इलेक्ट्रॉन जो चक्कर काटते हैं, अगर मान लीजिए कि आप जनरली क्या देखें मैग्नेटिक क्वांटम नंबर में कि एक ऑर्बिटल है, एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे, तो दोनों इलेक्ट्रॉन का याद रखना है, दोनों इलेक्ट्रॉन का जो घूमने का जो डायरेक्शन होगा सेम नहीं होगा, यही बताया जा रहा है, सेम नहीं। देखिए एक है क्लॉकवाइज तो दूसरा क्या है एंटी क्लॉकवाइज। तो चक्रीय क्वांटम नंबर यही दिखाता है, इलेक्ट्रॉन का चक्रण दिखाता है कि इलेक्ट्रॉन का चक्रण हमेशा एक ऑर्बिटल में उपस्थित इलेक्ट्रॉन का चक्रण।